C I E T N C E R T के ज़रिए पेश है। सफ़ा नंबर 18। Sabaq तीन, Parindon Ki Duniya.
हमारे मुल्क में छोटे बड़े रंग बिरंगे परिंदे पाए जाते हैं। किसी की आवाज़ सुरीली है, किसी की करख्त। कुछ परिंदे आसमान में बहुत ऊंचाई तक उड़ सकते हैं, जैसे उकाब, चील और कबूतर वगैरह। कुछ परिंदे मामूली ऊंचाई तक उड़ते हैं, जैसे तोता, मैना। लेकिन ज्यादातर परिंदे जमीन पर ही रहते हैं। बाज़ परिंदे पानी में बड़े मजे से तैरते हैं, जैसे बत्तख और मुर्गाबी। आइए अब हम हिंदुस्तान के खास खास परिंदों के बारे में आपको बताएँ। मोर हमारा कौमी परिंदा है। मोर आमतौर पर चार फीट लंबा होता है। इसकी गर्दन लंबी और छाती का रंग गहरा और चमकीला नीला होता है। बादलों को देखकर जब मोर अपने पंख फैलाकर खुशी से नाचने लगता है तो वो मंजर देखने से ताल्लुक रखता है। हिंदुस्तान के अलावा ये लंका और अफ्रीका में भी पाया जाता है, जो सफेद रंग का भी होता है। तोता मैना को लोग शौक से पालते हैं। ये दोनों परिंदे बोलना भी सीख लेते हैं और जुमले के जुमले रट लेते हैं। फिर इस सफाई से बोलते हैं कि हैरत होती है। तोता ज्यादातर हरे रंग का होता है। मैना का रंग काला और इसकी चोंच पीली होती है।
सफ़ा नंबर 19।
तोते के बारे में ये बात मशहूर है कि उसे चाहे कितनी ही मोहब्बत से रखो, एक बार पिंजरे से निकल जाने के बाद वो कभी लौटकर नहीं आता। इसीलिए बेमुरव्वत लोगों को तोता चश्म कहा जाता है। तोते की तरह आँखें फेर लेने का मुहावरा भी इसी से बना है। कबूतर के लिए तोते से अलग बात कही जाती है। ये लौटकर जरूर आता है। कबूतर को अमन की निशानी समझा जाता है। कबूतर कई रंग और नस्ल के होते हैं। कबूतर उन परिंदों में से हैं जो अमूमन झुंड में रहते हैं। इनकी आवाज़ गुटरगूं गुटरगूं की तरह सुनाई देती है। पुराने ज़माने में कबूतर से एक जगह से दूसरी जगह पैगाम पहुंचाने का काम भी लिया जाता था। मुर्गे और मुर्गियां भी लोग घरों में पालते हैं। मुर्गा सुबह सवेरे बांग देता है और सुबह सवेरे हमें जगाता है। चकोर एक खूबसूरत और सुरीली आवाज वाला परिंदा है जो नेपाल, पंजाब और अफगानिस्तान के पहाड़ी जंगलों में पाया जाता है। इसके बारे में ये मशहूर है कि ये चांद का इतना आशिक होता है कि टकटकी बांधे चांद को ही देखता रहता है।
बगला, सारस और हंस लगभग एक ही तरह के परिंदे हैं, लेकिन इनकी आदतें अलग-अलग हैं। बगले की टांगें, चोंच और गर्दन लंबी होती है,
सफ़ा नंबर 20,
लेकिन दुम छोटी होती है। बगला भगत नाम से कहावत भी बन गई है, क्योंकि ये ज़ाहिरी तौर पर सीधा सादा दिखाई देता है, लेकिन असल में ये मछली की ताक में खड़ा रहता है। सारस भी सफेद रंग का होता है, लेकिन इसके ऊपरी हिस्से में लाली चमकती रहती है। उड़ने से पहले उसे भी हवाई जहाज की तरह जमीन पर दौड़ना पड़ता है। हंस भी सफेद रंग का खूबसूरत परिंदा है, जो हमेशा जोड़े के साथ तालाब में रहता है। कहा जाता है कि ये मोती चुगता है। कौवा और कोयल दोनों काले होते हैं। कौवा चालाकी के लिए और कोयल अपनी मीठी आवाज के लिए मशहूर है। जब आम के दरख्त पर बोर आता है, तब कोयल की कूकू सुनाई देती है। कौवा बड़ा होता है और कोयल छोटी होती है। परिंदे हमारे लिए बहुत फायदेमंद हैं। कुदरत ने इनका जिस्म ऐसा बनाया है जिससे वो आसानी से उड़ सकते हैं। ये छोटे-छोटे कीड़े मकोड़े खाकर फसल की हिफाजत करते हैं। कुछ परिंदे मरे हुए जानवरों का गोश्त खाकर हवा को गंदा होने से बचाते हैं। इनमें गिद्ध सबसे अहम है। गिद्ध की उम्र बहुत तवील होती है। अब उसकी नस्ल खत्म होती जा रही है। परिंदे अमूमन घोंसलों में रहते हैं। ये अपना घोंसला बनाने में बहुत मेहनत करते हैं। बाज चिड़ियां तो इतना खूबसूरत घोंसला बनाती हैं कि देखकर ताज्जुब होता है। घोंसले का एक-एक तिनका ऐसी होशियारी से पिरोया हुआ होता है जैसे किसी कारीगर ने बनाया है।
सफ़ा नंबर 21,
इनमें सबसे ज्यादा कारीगरी से बनाया हुआ घोंसला बया का होता है, जो बहुत छोटा परिंदा होता है। एक दरख्त पर तरह-तरह के परिंदे होते हैं। सबके घोंसले अलग-अलग तरह के होते हैं। बाज़ परिंदों का घोंसला टोकरी की तरह होता है। ऐसे भी परिंदे हैं जो अपनी लंबी चोंच से दरख्त के तने में सुराख करके अपना घर बनाते हैं। बच्चों, जरा सोचो, इन खूबसूरत परिंदों के बगैर दुनिया कैसी लगती। नाचता मोर, कूकती कोयल, बोलते तोता मैना, पानी में तैरती बत्तखें, हवा में ऊंचे उड़ते कबूतर और चहकती चिड़िया देखकर कितना लुत्फ आता है। परिंदे हमारे माहौल को भी खुशगवार बनाते हैं। अगर परिंदे ना होते तो शायद दुनिया ऐसी हसीन और खूबसूरत ना होती। हमारा ये फर्ज है कि हम परिंदों की हिफाजत करें।
सफ़ा नंबर 22 मश्क, लफ्ज़ और मानी।
करख्त,
सख्त, खुरदरी, भद्दी।
उकाब,
एक बड़ा परिंदा।
मुर्गाबी,
पानी में रहने वाला परिंदा।
बेमुरव्वत,
वो शख्स जिसको किसी का पास और लिहाज ना हो।
तोता चश्म,
बेमुरव्वत, बेवफा।
आँखें फेर लेना एक मुहावरा,
बेमुरव्वत होना।
टकटकी बांधना मुहावरा,
पलकें झपकाए बगैर लगातार देखते रहना।
बांग,
आवाज़।
बगला भगत,
बाहर से अच्छा, अंदर से बुरा, मक्कार।
मोती चुगना,
मोती खाना।
कारीगरी,
दस्तकारी, हुनरमंदी।
लुत्फ, खुशगवार,
मज़ा। अच्छा लगने वाला।
नस्ल।
खानदान, कबीला। सफ़ा नंबर तेईस। गौर कीजिए। हमारी दुनिया जानवरों से भरी पड़ी है। ज़मीन पर रेंगने वाले, पानी में तैरने वाले और हवा में उड़ने वाले बेशुमार परिंदे हैं, जो दुनिया को खूबसूरत बनाते हैं और उसके माहौल को गंदगी से बचाने में हमारी मदद करते हैं। माहौल के एक मानी समाज और घर बाहर के वो हालात हैं जिनमें इंसान रहता है, लेकिन इस Sabaq में ये लफ्ज़ माहौलियात के मानी में इस्तेमाल हुआ है। माहौलियात हवा, पानी और ज़मीन को साफ सुथरा रखने की कोशिश है। परिंदे इस कोशिश में हमारा साथ देकर माहौल को साफ सुथरा रखते हैं। इस Sabaq में मुख्तलिफ परिंदों और उनकी कुछ आदतों का जिक्र है। दुनिया में उनके अलावा बहुत से परिंदे हैं। आप परिंदों की फहरिस्त बना सकते हैं और उनकी खूबियां भी बता सकते हैं। ऐसा नहीं कि सारे परिंदे सिर्फ फ़ायदा ही पहुंचाते हों, उनसे नुकसान भी पहुंचता है। खेत के खेत बर्बाद कर देते हैं, बागों में जाते हैं तो सारे फल कुतर डालते हैं, मगर उनके फ़ायदे बहरहाल ज़्यादा हैं। सोचिए, बताइए और लिखिए।
एक, हिंदुस्तान में पाए जाने वाले दस परिंदों के नाम लिखिए।
दो, हमारा कौमी परिंदा कौन सा है? उसका नाम लिखिए।
तीन, बेमुरव्वत इंसान की मिसाल किस परिंदे से दी जाती है?
चार, वो कौन सा परिंदा है जो चांद का आशिक कहलाता है?
पाँच, आसमान में ऊंचा उड़ने वाले परिंदों के नाम लिखिए।
सफ़ा नंबर चौबीस। दिए हुए लफ्ज़ों की मदद से खाली जगहों को पुर कीजिए।
अमन, कौमी, ऊंचाई, शौक, कारीगरी, आसमान।
एक, कुछ परिंदे खाली जगह में बहुत खाली जगह तक उड़ सकते हैं।
दो, मोर हमारा खाली जगह परिंदा है।
तीन, तोता मैना को लोग खाली जगह से पालते हैं।
चार, कबूतर को खाली जगह की निशानी समझा जाता है।
पाँच, सबसे ज़्यादा खाली जगह से बनाया हुआ घोंसला बया का होता है। यहाँ दी गई तस्वीरों को गौर से देखिए।
इन दी हुई तस्वीरों में नाचता हुआ मोर, राजा, मुर्गा, ज़ईफ आदमी, चुगता हुआ मोर, रानी, मुर्गी और एक ज़ईफ औरत की तस्वीर दी गई है।
इन दी गई तस्वीरों से नर और मादा का पता चलता है। नर को मुज़क्कर और मादा को मुअन्निस कहते हैं। बेजान चीज़ें भी मुज़क्कर और मुअन्निस बोली जाती हैं। यहाँ मुल्क, उकाब, परिंदा, रंग, पिंजरा मुज़क्कर हैं और सुरीली, ज़मीन, चोंच, आँख, मछली मुअन्निस हैं। सफ़ा नंबर 25। यहाँ दी गई पिंजरे की तस्वीर से मुज़क्कर और मछली की तस्वीर से मुअन्निस ज़ाहिर होते हैं। बॉक्स में दिए गए लफ्ज़ों को चुनकर सही खानों के मुताबिक लिखिए, यानी पिंजरे वाले खाने में मुज़क्कर और मछली वाले खाने में मुअन्निस अल्फाज लिखने हैं।
आवाज़,
आसमान,
करख्त,
पानी, चमकीला, बादल,
सूरत, दुम, कोयल,
मंजर,
फसल,
जंगल,
नस्ल।
पहाड़। यहाँ कुछ जवाबात के लिए मुनासिब सवालात बनाइए।
जवाब, हमारे मुल्क में छोटे बड़े रंग बिरंगे परिंदे पाए जाते हैं।
जवाब, उकाब, चील और कबूतर ज़्यादा ऊंचे उड़ने वाले परिंदे हैं।
जवाब, हमारा कौमी परिंदा मोर है।
जवाब, तोता मैना को लोग शौक से पालते हैं।
जवाब, बगला, मुर्गाबी और बत्तख वगैरह पानी में रहने वाले परिंदे हैं।
सफ़ा नंबर 26। अलिफ और बे के हिस्सों को मिलाकर सही जुमले बनाइए और खाली जगहों में लिखिए।
अलिफ, बाज़ परिंदे पानी में बड़े मज़े।
बे, दूसरी जगह पैगाम पहुंचाने का काम भी लिया जाता था।
अलिफ, तोता मैना इस सफाई से बोलते।
बे, वो कभी लौटकर नहीं आता।
अलिफ, एक बार पिंजरे से निकल जाने के बाद।
बे, से तैरते हैं जैसे बत्तख और मुर्गाबी।
अलिफ, पुराने जमाने में कबूतर से एक जगह से।
बे, हैं कि हैरत होती है। यहाँ कुछ अल्फाज दिए गए हैं जो वाहिद और जमा हैं। वाहिद लफ्ज़ वाहिद के कॉलम में लिखिए और उनकी जमा जमा के कॉलम में। इतवार,
आदत,
किस्म,
खास,
जिस्म,
मनाजिर,
मंजर, अजसाम,
तौर, इकसाम,
आदात।
खवास।
सफ़ा नंबर 27।
यहाँ कुछ तस्वीरें दी गई हैं और उनसे मुतालिक कुछ निशानियाँ दी गई हैं। निशानियों को सुनकर बताइए कि ये किस परिंदे की निशानी है।
इसे अमन की निशानी समझा जाता है। ये हमारा कौमी परिंदा है। इसे लोग शौक से पालते हैं। ये अपनी चालाकी के लिए मशहूर है। ये मीठी बोली के लिए जानी जाती है। ये बांग देकर जगाता है।
सफ़ा नंबर 28। दिए गए इशारे के मुताबिक मुहावरों के मानी की निशानदेही कीजिए। मुहावरे,
टकटकी बांधना,
मानी बहुत गुस्से में होना,
तोता चश्म होना,
बहुत शोर करना,
पानी पानी होना,
अपनी ही बात कहे जाना,
आपे से बाहर होना,
बहुत कम होना,
आसमान सर पर उठाना,
बहुत शर्मिंदा होना,
अपना राग अलापना,
बेमुरव्वत होना,
आटे में नमक होना।
पलक झपकाए बगैर देखना। मिसाल के तौर पर मुहावरा टकटकी बांधना को इसके मानी पलक झपकाए बगैर देखना से मिलाया गया है। दिए गए लफ्ज़ों को सही तलफ़्फ़ुज़ के साथ बुलंद आवाज़ से पढ़िए और खुशख़त लिखिए।
करख्त, उकाब, मुर्गाबी, बत्तख, आशिक।
इसी के साथ ये Sabaq यहीं पर ख़त्म हुआ। समय रिकॉर्डिस्ट बटीलैंग लिंगदोह, समय फनकार परवेज़ गौहर और शिमाइला परवेज़, एडिटिंग हिदायतकार और तख्लीककार विमलेश चौधरी। पेश करदा C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.